हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel best study in Hindi पर। देखिए, इस वीडियो में हम लोग क्लास एट का सातवें प्रश्न से हल करेंगे। देखिए, प्रश्न है, निम्नलिखित प्रत्येक के लिए गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्मों का नाम लिखिए। यानी देखिए, यहाँ पर प्रश्न दिया हुआ है, इसमें कौन सा गुणधर्म का उपयोग किया गया है इसको बताना है। तो देखिए, हम लोग पीछे प्रश्नों को हल कर रहे थे तो इस तरह के सीखे थे। जैसे देखिए, इसमें माइनस ग्यारह बटा चौदह पहले है और देखिए बराबर के इस पार इसमें बाद में लिखा हुआ है, और देखिए माइनस तीन बटा पाँच इसमें बाद में है लेकिन बराबर के इस पार पहले है। यानी देखिए दोनों संख्या एक ही तरह का है, लेकिन देखिए इसका जो क्रम है आपस में बदला गया है। तो देखिए इसको कहते हैं गुणात्मक क्रम विनिमय है। तो यही आपको लिखना था। तो चलिए अब हम लोग बी नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। देखिए इसमें यहाँ पर दो तरह का संख्या दिया हुआ है और देखिए हम लोग सीखे थे गुणात्मक सहचार्यता में कि पहले क्या करना है, इधर वाला जो भी दो संख्या होगा इसके साथ ब्रैकेट को लगाना है। और देखिए बराबर के इस पार आपको देखिए एक संख्या को छोड़ करके इसमें और इसमें ब्रैकेट को लगाना था, जो कि देखिए यहाँ पर उसी तरह से किया गया है। तो देखिए इस गुण को गुणात्मक सहचार्यता कहते हैं। तो चलिए अब हम लोग सी नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। देखिए इस प्रश्न में माइनस चार बटा सात है और गुना करना है एक से। देखिए जब भी आप किसी भी संख्या में एक से गुना करते हैं तो उसका जो मान होता है उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। यानी जो संख्या रहेगा अगर आप एक से गुना करते हैं तो वही संख्या यहाँ पर होगा। और देखिए इस गुण को गुणात्मक तत्समक कहते हैं। चलिए अब हम लोग डी नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। यहाँ पर देखिए संख्या है माइनस नौ बटा सोलह और गुना में देखिए यही वाला संख्या है, लेकिन देखिए नीचे वाले संख्या को ऊपर लिखा गया है और ऊपर वाले संख्या को नीचे। इसी तरह से देखिए बराबर में भी यह संख्या पहले है और यह जो संख्या है बाद में लिखा गया है, यानी इसी संख्या को उल्टा कर दिया गया है।
देखिए हम लोग प्रश्न में सीखे थे कि एक होता है योज्य प्रतिलोम, यानी जैसे देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि एक बटा दो का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, तो हम लोग क्या करते थे, नीचे वाला ऊपर चल जाता था और ऊपर वाला नीचे, यह होता था योज्य प्रतिलोम। लेकिन देखिए इसके बीच में यहाँ पर गुना का चिन्ह है तो यह होगा गुणात्मक, और देखिए उल्टा हो रहा है तो इसको लिखेंगे प्रतिलोम, यानी देखिए इसमें गुणात्मक प्रतिलोम का उपयोग हुआ है। तो चलिए अब हम लोग ई नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। देखिए यहाँ पर अभी देखिए हम लोग पीछे तुरंत से सीखे थे गुणात्मक सहचार्यता को। पहले देखिए दो संख्याओं में ब्रैकेट लगता है और इसके बाद यह दोनों संख्या में ब्रैकेट को लगाना होता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यह संख्या को छोड़ दिया गया है और यह दोनों संख्या में ब्रैकेट को लगाया गया है। इस गुण को कहते हैं गुणात्मक सहचार्यता। तो चलिए अब हम लोग एफ नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। देखिए माइनस सत्रह बटा उन्नीस में जीरो से गुना किया गया है, तो देखिए जीरो से गुना करने पर यहाँ पर आएगा जीरो। और देखिए जब भी कोई भी संख्या को जीरो से गुना करते हैं तो उसको कहते हैं शून्य का गुणात्मक गुण। देखिए यह था सातवां प्रश्न। तो चलिए अब हम लोग आठ नंबर प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए प्रश्न है, मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर आपको भिन्न का गुना को बनाना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग संख्याओं को लिखेंगे। देखिए आप यह ब्रैकेट को हटा भी सकते हैं। यहाँ पर होगा माइनस इक्कीस और इसके बटा में अट्ठाईस है, गुना में है पंद्रह बटा तीस और देखिए यहाँ पर है सात बटा माइनस पैंतीस। अब देखिए हम लोग यहाँ पर संख्याओं को काटेंगे। जैसे देखिए सात से पैंतीस यह कटेगा पाँच बार में, लेकिन देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह है और सात कटेगा एक बार में। यह दोनों संख्या पाँच से कटेगा, पाँच से पंद्रह कटेगा तीन बार में और तीस कटेगा छः बार में। यहाँ पर देखिए इक्कीस और अट्ठाईस जो है सात से कटेगा, सात से इक्कीस कटेगा तीन बार में और अट्ठाईस कटेगा चार बार में। अब हम लोग देखेंगे कि और भी संख्या कटेगा कि नहीं। देखिए यहाँ पर दो है और नीचे में छः है, यह दोनों संख्या कटेगा। दो से दो कटेगा एक बार में और दो से छः कटेगा तीन बार में। देखिए यहाँ पर ऊपर में तीन है और यहाँ पर नीचे में तीन है, यह दोनों संख्या तीन के पहाड़ा से एक एक बार में कट जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर हम लोग संख्याओं को लिखेंगे तो देखिए ऊपर में है एक और इसके बटा में पाँच। यहाँ पर देखिए जो संख्या है वह माइनस में तीन है और बटा में चार। यहाँ देखिए ऊपर में भी एक है और इसके नीचे में भी एक है। यहाँ देखिए ऊपर में एक है और इसके बटा में माइनस का पाँच है। अब देखिए कोई भी संख्या आपस में नहीं कटेगा। तो देखिए हम लोग करेंगे क्या, ऊपर में जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। देखिए एक से गुना तीन में करने पर यह होगा तीन, तीन से गुना एक में करने पर यह रहेगा तीन और फिर से तीन से गुना एक में करने पर यह रहेगा तीन। इसमें देखिए माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगेगा। अब देखिए पाँच से गुना चार में करने पर यह होगा बीस, बीस से गुना एक में करें तो यह रहेगा बीस, बीस से गुना पाँच में करने पर यह होगा सौ। लेकिन देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह था तो इसमें माइनस का चिन्ह लगेगा। देखिए ऊपर में भी माइनस है और नीचे में भी माइनस है तो यह दोनों संख्या आपस में कट जाएगा। यानी देखिए इसका जो आंसर आएगा वह आएगा तीन बटा सौ। तो चलिए अब हम लोग बी नंबर प्रश्न को हल करते हैं। देखिए इसको भी हल करने के लिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। यानी देखिए छत्तीस बटा पचासी है और अंत में है तीस बटा अठारह। देखिए इसको हल करने के लिए छः से तीस कटेगा पाँच बार में, छः से अठारह कटेगा तीन बार में। यहाँ पर देखिए यह सत्रह से पचासी कटेगा पाँच बार में और सत्रह से सत्रह कटेगा एक बार में। अब देखिए यहाँ पर यह तीन से यह छत्तीस कटेगा, तीन से तीन कटेगा एक बार में और तीन से छत्तीस कटेगा बारह बार में। देखिए ऊपर में पाँच है और नीचे में भी पाँच है, यह दोनों संख्या एक एक बार में कट जाएगा। देखिए यहाँ पर तीन है और यहाँ पर इक्कीस है, तीन से तीन कटेगा एक बार में, तीन से इक्कीस कटेगा सात बार में। अब देखिए जो भी संख्या है इसको हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। ऊपर में एक है और बटा में पाँच। यहाँ देखिए गुना में माइनस का चिन्ह था तो यहाँ होगा माइनस का एक और इसके बटा में है सात।
यहाँ देखिए ऊपर में बारह है और बटा में एक, और देखिए अंत में है ऊपर में भी एक और नीचे में भी एक। अब देखिए कोई भी संख्या नहीं कटेगा तो हम लोग संख्याओं का गुना को करेंगे। देखिए ऊपर में गुना करने पर यह आएगा बारह, लेकिन देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगेगा। पाँच से गुना सात में करने पर यह होगा पैंतीस। देखिए इसका जो आंसर आएगा वह आएगा माइनस बारह बटा पैंतीस। तो चलिए अब हम लोग नौ नंबर प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए प्रश्न है, सत्यापित कीजिए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य। देखिए इसको सत्यापित करना है तो देखिए इधर में जो भी संख्या होगा यह होगा एल एच एस, और देखिए बराबर के इस पर जो होता है यह होता है आर एच एस। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो एल एच एस में संख्या है इसको लिखेंगे, यानी भाग का चिन्ह है और माइनस आठ बटा नौ है। सबसे पहले देखिए दो बटा तीन को लिखेंगे और भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलता है, और देखिए यह चिन्ह जब गुना के रूप में बदलता है तो इसके बाद वाला जो भी संख्या होगा वह पलट जाता है। नौ चल जाएगा ऊपर और माइनस आठ आ जाएगा नीचे। तीन से नौ को काटने पर यह कटेगा तीन बार में, दो से आठ को काटने पर यह कटेगा चार बार में, यानी देखिए अब नहीं कटेगा, ऊपर में होगा तीन और इसके नीचे में होगा माइनस में चार। यह हो गया एल एच एस। अब यहाँ पर आर एच एस वाले संख्या को भी हल करेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे माइनस आठ बटा नौ और देखिए भाग का चिन्ह है और इसके बाद दो बटा तीन है। तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे माइनस आठ बटा नौ को भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलेंगे, तीन चल जाएगा ऊपर और ऊपर वाला संख्या यहाँ जाएगा नीचे। दो से आठ को काटने पर यह कटेगा चार बार में, तीन से नौ को काटने पर यह कटेगा तीन बार में, ऊपर में होगा माइनस चार और इसके बट्टा में हो जाएगा तीन। देखिए यहाँ पर संख्या कुछ और है और यहाँ पर संख्या कुछ और है, तो यह दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एल एच एस बराबर नहीं है, बराबर लिख करके इसको काट देना है और यहाँ पर लिखेंगे आर एच एस को। और देखिए यहाँ बताना था सत्य है अथवा असत्य, तो हम लोग कहेंगे कि असत्य है।
इस तरह से बताना था। तो चलिए अब हम लोग बी नंबर प्रश्न को भी हल करते हैं। देखिए इसको भी हल करने के लिए इधर वाला जो संख्या होगा यह होगा एल एच एस। तो यहाँ पर लिखेंगे एल एच एस बराबर माइनस नौ और भाग में देखिए है तीन बटा चार। देखिए इसके बटा में कुछ नहीं तो यहाँ पर एक होगा। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे माइनस नौ बटा एक और भाग का चिन्ह गुना के रूप में बदलेगा। तो देखिए चार चल जाएगा ऊपर और तीन आ जाएगा नीचे। तीन से नौ को काटने पर यह कटेगा तीन बार में। देखिए माइनस तीन से गुना चार में करें तो यह होगा माइनस का बारह। इसके बटा में देखिए एक है। देखिए बटा में आप एक को लिख भी सकते हैं, अगर आप नहीं भी लिखते हैं तो भी देखिए एक जो होता है वह हमेशा छुपा हुआ होता है, यानी यहाँ पर आ गया बारह। अब देखिए आर एच एस में जो भी संख्या है इसको भी हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए है तीन बटा चार और भाग में है माइनस का नौ, इसके बटा में कुछ नहीं तो यहाँ पर एक होगा। अब देखिए यहाँ लिखेंगे तीन बटा चार को और भाग का चिन्ह को गुना के रूप में बदलेंगे। एक चल जाएगा ऊपर और माइनस में नौ जो है यह आ जाएगा नीचे। तीन से नौ जो है यह कटेगा तीन बार में। और देखिए ऊपर में कोई भी संख्या नहीं है तो ऊपर में एक होगा। चार से गुना माइनस तीन में करें तो यह होगा माइनस का बारह। यानी देखिए यहाँ पर केवल माइनस बारह है और यहाँ पर देखिए एक बटा माइनस बारह है, यह दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर भी लिखेंगे एल एच एस बराबर नहीं है आर एच एस के, इस तरह से लिखना है। अगर देखिए सत्य और असत्य में बात करें तो यहाँ पर देखिए होगा असत्य, असत्य है। देखिए यहाँ पर अगर बराबर हो जाता तो हम लोग कहते हैं कि सत्य है, लेकिन बराबर नहीं है तो कहेंगे कि असत्य है। तो चलिए अब हम लोग दस नंबर प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पर प्रश्न है, बताइए। पहला प्रश्न है, ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। तो देखिए जीरो एक ऐसा संख्या है जिसका कोई भी व्युत्क्रम नहीं होता है।
यहाँ पर देखिए परिमेय संख्या का बात कहा जा रहा है, तो देखिए जीरो जो है एक परिमेय संख्या है, जीरो के बटा में कुछ नहीं तो यहाँ पर एक होगा। और आप लोग यह जानते होंगे कि परिमेय संख्या उसको कहते हैं जिसको p बटा क्यू के रूप में लिखा जाता है। और यह देखिए q जो है वह जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो देखिए जीरो एक परिमेय संख्या है, लेकिन देखिए इसका व्युत्क्रम जो है वह नहीं होता है। जैसे देखिए व्युत्क्रम में नीचे वाला संख्या ऊपर चल जाता है और ऊपर वाला संख्या नीचे। देखिए अगर आप एक से यह जीरो में भाग लगाते हैं तो यह जीरो आएगा, लेकिन देखिए जीरो से अगर आप एक में भाग लगाते हैं तो यह आता है अपरिभाषित। तो इसीलिए यह जो जीरो है इसका कोई भी व्युत्क्रम नहीं होता है। तो चलिए अब हम लोग बी नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। परिमेय संख्याएं जो अपने व्युत्क्रम के समान है, यानी देखिए एक एक ऐसा परिमेय संख्या है जो अपने व्युत्क्रम के समान होता है। जैसे देखिए परिमेय संख्या है तो यहाँ पर एक है, इसके बटा में कुछ नहीं तो एक होगा, यानी देखिए यह हो गया p बटा क्यू के रूप में। और देखिए व्युत्क्रम का मतलब होता है कि आप नीचे वाले संख्या को ऊपर ले जाइए और ऊपर वाले संख्या को नीचे। देखिए पहले भी एक बटा एक था और अभी भी एक बटा एक है, यानी देखिए इसको अगर आप भाग लगाते हैं तो भी देखिए इसका जो आंसर आएगा वह एक आएगा। तो इसीलिए आपको याद रखना है कि परिमेय संख्या जो अपने व्युत्क्रम के समान है वह संख्या एक है और जीरो का कोई भी व्युत्क्रम नहीं होता है। तो चलिए अब हम लोग सी नंबर प्रश्न को भी समझते हैं। परिमेय संख्या जो अपने ऋणात्मक के समान है, यानी देखिए अगर वह संख्या माइनस में भी है तो भी उतना ही है और प्लस में भी होने पर उतना ही है। जैसे देखिए एक संख्या मान लीजिए कि दो है और एक संख्या मान लीजिए माइनस दो है, यह दोनों परिमेय संख्या है लेकिन यह आपस में बराबर नहीं है। यह प्लस में दो है और यह माइनस में दो है तो यह संख्या छोटा संख्या हो जाएगा और दो बड़ा संख्या हो जाएगा। लेकिन देखिए जीरो एक ऐसा संख्या है जो प्लस में भी होगा या फिर माइनस में भी होगा, तो जीरो का मतलब दोनों बराबर ही है। तो आपको इसको भी अच्छे से याद रखना है।
तो चलिए अब हम लोग डी नंबर प्रश्न को समझते हैं। क्या परिमेय संख्याएं भाग के अंतर्गत सदैव संवृत है? तो देखिए नहीं है। अभी देखिए हम लोग तुरंत से पीछे भाग वाले प्रश्नों को हल किए थे, जहां पर देखिए हम लोग सत्यापित कर रहे थे तो आंसर बराबर नहीं आ रहा था, तो हम लोग कहेंगे कि नहीं है। इसके बाद देखिए ई नंबर प्रश्न है, क्या परिमेय संख्याएं भाग के अंतर्गत सदैव क्रम विनिमेय है? तो देखिए क्रम विनिमेय भी जो है वह नहीं होता है, भाग के अंतर्गत नहीं होता है। अगर देखिए गुना के अंतर्गत कहता तो वह होता है। अब देखिए यहाँ पर एफ नंबर प्रश्न है, क्या परिमेय संख्या भाग के अंतर्गत सहचार्य है? देखिए भाग के अंतर्गत यह सहचार्य भी नहीं होता है, लेकिन गुना के अंतर्गत यह सहचार्य होता है। देखिए यहाँ पर जी नंबर प्रश्न है, क्या हम एक को जीरो से भाग कर सकते हैं? तो देखिए नहीं, क्योंकि देखिए अगर आप एक में जीरो से भाग लगाते हैं तो इसका आंसर जीरो नहीं आएगा, इसका आता है अपरिभाषित। देखिए यह होता है अनंत का चिन्ह, तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि इसको हम लोग भाग नहीं लगा सकते हैं। देखिए यही था दस नंबर प्रश्न। देखिए इस वीडियो को हम लोग यहीं तक रखेंगे, अगले वीडियो में हम लोग ग्यारह नंबर प्रश्न से हल करेंगे। और देखिए आप लोग पीछे के जो भी वीडियो है वह नहीं देखे हैं तो आपको देखिए सारा वीडियो चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।